तो दोस्तों, Unrequited love यानी कि ek tarfa pyar या वन साइडेड प्यार, ये बहुत सारे पोएट्स और बहुत सारे शायरों की टॉपिक्स में एक बहुत बड़ी जगह बनाता रहा है और सदियों से ही हम देखते आ रहे हैं कि बहुत सारे लोग एक पर्सन के साथ इस लेवल पे अट्रैक्ट हो जाते हैं या उसे प्यार हो जाता है उस पर्सन से, पर वो प्यार जिस इंटेंसिटी से दिया जाता है उसी इंटेंसिटी से वो रिटर्न में नहीं आता। तो जानते हैं कि क्या होता है ये ek tarfa pyar, क्यों होता है ये ek tarfa pyar और आपको इसके बारे में क्या जानने की जरूरत है। तो दोस्तों, मेरा नाम है Gurpreet Singh, मैं एक Life Coach. चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। एक एग्जाम्पल जो ek tarfa pyar का ये है कि किसी पर्सन को किसी पर्सन पे क्रश होना, हो सकता है कि वो पर्सन भी ना जानता हो कि उस पर्सन को उस पर्सन पे क्रश है। जैसे कि बहुत सारे लोगों को मूवी स्टार सेलिब्रिटीज़ के ऊपर, कोई क्रिकेटर्स के ऊपर, कोई एक्स वाई जेड पर्सन के ऊपर क्रश होता है, उसे वो पर्सन इतना पसंद होता है, उसके घर में वो उसके पोस्टर्स होते हैं, वो आए जाए उस पर्सन के बारे में ही सोचता रहता है। तो इस तरह का भी जो क्रश है एक पर्सन के मन में एक पर्सन से रिलेटेड, वो भी इसी कैटेगरी में आता है। स्कूल और कॉलेज लाइफ में हमने अक्सर देखा है कि कुछ कुछ स्टूडेंट्स है अपने सीनियर्स के ऊपर उन्हें क्रश हो जाता है, या कुछ कुछ बच्चे हैं उन्हें अपने टीचर्स के ऊपर क्रश हो जाता है कि उनके लिए फीलिंग्स आने लग जाती है, उन्हें लगता है कि वो अपनी टीचर से प्यार करते हैं। और इस तरह का भी जो क्रश किसी पर्सन पे होना जहां पर आपने उस पर्सन से कम्युनिकेट भी ना किया हो कि आप क्या फील करते हो और आपकी तरफ से फुल फ्लेजेड इमोशंस आपने डाल दिए उस पर्टिकुलर क्रश के ऊपर या उस पर्टिकुलर थॉट के ऊपर, वो भी इस कैटेगरी में आता है। तीसरी कैटेगरी है कि ऐसे पर्सन के पीछे पड़ जाना या उससे प्यार करना, या जिससे आपने प्यार का इजहार किया था या उस पर्सन ने आपको रिजेक्ट कर दिया, उसने एक्सेप्ट नहीं किया, उसने बोला कि उसको आपके लिए फीलिंग्स नहीं है, पर आप कंटिन्यू कर रहे हो उस पर्सन के पीछे पड़े हुए हो, परस्यू कर रहे हो, कॉल्स कर रहे हो, एसएमएस कर रहे हो, उसका पीछा कर रहे हो, उसको स्टॉक कर रहे हो, अनहेल्दी वे से आप उस पर्सन को चेस कर रहे हो, क्योंकि आपके अंदर की जो फीलिंग्स जैसी थी वैसी की वैसी ही है और आपने शायद उस पर्सन के नो को सीरियस नहीं लिया और आपको लग रहा है कि अभी भी चांस है कि वो पर्सन आपके प्रपोजल को हाँ बोल दे। फिर चौथी तरफा प्यार वहाँ होगा जहाँ पर आप ऑलरेडी किसके रिलेशनशिप में थे, काफ़ी टाइम रिलेशनशिप में थे, वो रिलेशनशिप वर्कआउट नहीं किया, फिर वो रिलेशनशिप एंड हो गया, वो पर्सन आपका एक्स हो गया। अब भी आप उस पर्सन की फेसबुक प्रोफाइल्स को देख रहे हो, उसे व्हाट्सएप पे मैसेज करने की कोशिश कर रहे हो, मिलने की कोशिश कर रहे हो, कन्वर्सेशन स्ट्राइक करने की कोशिश कर रहे हो, फिर से आप अपना लव इंटरेस्ट उस पर्सन को दिखा रहे हो, आपकी जो फीलिंग्स है वो ब्रेकअप के बाद भी खत्म नहीं हुई है, आप उस पर्सन को चेस कर रहे हो, आपको जेलस भी फील हो रहा है अगर वो पर्सन फिर से किसी के साथ रिलेशनशिप में पड़ रहा है या उस पर्सन ने मूव ऑन कर दिया है और आपको बहुत ज़्यादा हर्ट फील हो रहा है, ये भी एक तरीके का ek tarfa pyar की कैटेगरी में आता है। और फिफ्थ टाइप का Unrequited love यानी कि ek tarfa pyar ऐसे भी होता है कि जब दो लोग मैरिड है या वो रिलेशनशिप में है, वो साथ में रह रहे हैं और फिर भी वहाँ पर रिलेशनशिप में इम्बैलेंस है, या वाइफ है वो बहुत ज़्यादा प्यार दे रही है, बहुत ज़्यादा उसने रिलेशनशिप के अंदर इन्वेस्ट करके रखा है, बहुत ज़्यादा उसकी एक्सपेक्टेशन है रिलेशनशिप से, पर जो हस्बैंड है मे बी वो पर्सन डिस्टेंट है या वो इतना कनेक्टेड नहीं है, या वाइस वर्सा। तो इस तरह का इम्बैलेंस भी जब प्यार में है और आप जब उस पर्सन को बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हो, एक तरफ से तो बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी से जा रहा है पर उसी पर उसी इंटेंसिटी से वापस नहीं आ रहा है, और ये भी बहुत बड़े हर्ट का कारण बनता है। तो अगर आप भी किसी के साथ प्यार में हो जो एक तरफा है या आपकी तरफ से ज़्यादा है या सामने से रिटर्न में नहीं आ रहा, तो आपको एक सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करना है अपने बारे में। क्या ये एक पैटर्न है जो आप बहुत सालों से फॉलो कर रहे हो, या आपकी लाइफ का ये पैटर्न है कि जहाँ पर हमेशा आप जब प्यार में पड़ते हो आपको डिसअपॉइंटमेंट आता है, आपको रिजेक्शन आता है, या आप ज़्यादा इनपुट करते हो सामने वाले से रिटर्न में नहीं आता है। और क्या आपकी नीड है जो आप फुलफिल करना चाह रहे हो एक रिलेशनशिप में पड़ने से, क्या वो वॉइड है, क्या वो एम्प्टीनेस है? आपको एक इंट्रोस्पेक्शन करना है ताकि आपको पता चले कि ये जो पैटर्न है क्या इसके पीछे कोई हिडन कोर इशू है। बहुत बार लोग एक तरफा प्यार में इसलिए भी पड़ते हैं क्योंकि वो अपने आप को इस रिस्क से बचाते हैं जो रिस्क है रिजेक्शन का, क्योंकि आपने अप्रोच ही नहीं किया उस पर्सन को, आप सिर्फ देख रहे हो, एडमायर कर रहे हो, अप्रिशिएट कर रहे हो, उस पर्सन के पीछे पड़े हो, अपनी फीलिंग्स जाहिर कर रहे हो और उस पर्सन तक मे बी वो पहुंच भी नहीं रही है। आप या लोगों के बीच में या फ्रेंड्स के बीच में गॉसिप का रीज़न बन रहे हो, आपको वो जो इंपॉर्टेंस मिल रही है लोगों की नज़र में वो आपको अच्छी लग रही है, आपको फील गुड करवा रही है, पर आपको रियल रिजेक्शन नहीं मिल रहा क्योंकि आपने डायरेक्टली अब तक उस पर्सन को अप्रोच नहीं किया है और आपने बताया नहीं है। इसलिए आप रिजेक्शन से बचने के लिए क्या एक ये कन्वीनियंट तरीका तो नहीं है आपके लिए? क्या आपको ये पता है कि अगर आप किसी को उस पर्सन की मर्जी के बिना कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे हो, स्टॉक कर रहे हो, परस्यू कर रहे हो, अपना लव इंटरेस्ट एक तरफा दिखा रहे हो, तो ये एक क्रिमिनल ऑफेंस के अंदर भी आ सकता है जो स्टॉकिंग है। इसलिए आपको कंट्रोल करना है अपने एक्शंस के ऊपर। जहां आप किसी पर्सन को अपनी पूरी वर्ल्ड समझ रहे हो पर वो पर्सन आपको जानता तक नहीं या वो पर्सन आपके लिए कोई फीलिंग्स नहीं रखता, तो क्या आपको ये क्वेश्चन नहीं करना चाहिए कि क्या आपने राइट जगह पे इन्वेस्ट किया है? और इस तरह से रॉन्ग जगह पे इन्वेस्ट करने से आपको हो सकता है रिजेक्शन, आप रिजेक्शन इजीली फेस नहीं कर पाओगे, इसलिए चांसेस है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा एंगर, एजिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन और उस पर्सन की तरफ या अपनी तरफ सेल्फ हेट या उस पर्सन की तरफ गुस्सा हो सकता है, जिससे आपसे कोई गलत एक्शन भी हो सकता है। ह्यूमन बींग्स के अंदर बहुत सारी इमोशनल नीड्स है, उसमें से एक इमोशनल नीड है नीड ऑफ बिलोंगिंग है, need to be loved and appreciated है, और इसी नीड को पूरा करने के पीछे ह्यूमन बींग स्ट्राइव करते रहते हैं। पर इस नीड को हेल्दी वे से फुलफिल करना ही सही रास्ता होगा। जब भी आप इस तरह के one sided love में बार बार पढ़ रहे हो तो शायद आप अपनी एक जो नीड है उसे फुलफिल कर रहे हो, पर आपके सामने जो भी पर्सन आ रहा है, जो भी अवेलेबल है, इजीली अवेलेबल है, आप वहीं पे अपना लव देना चालू कर देते हो ताकि आपको अकेलेपन का बिल्कुल एहसास ना हो, ताकि आपको सुपरफिशियली लगे कि आप रिलेशनशिप में हो, आपके पास पार्टनर है, कोई पर्सन है आपके साथ में, पर जो रियलिटी नहीं है। इसलिए आप ज़रूर जर्नल करिए या लिखिए या पता लगाइए कि आपकी क्या ऐसी नीड्स है। हो सकता है कि आपकी पेरेंटिंग की नीड्स है जो फुलफिल ना हुई हो, हो सकता है कि आपको बचपन में बुलिंग या रिजेक्शन का सामना आपने किया होगा, तो इस वजह से जो आपके अंदर एक वॉइड है उसे अनहेल्दी वे से फिल करने से अच्छा है कि आप एक काउंसलर, थेरेपिस्ट, कोच साइकोलॉजिस्ट की हेल्प लेकर इस वॉइड को पहचानें कि क्यों आप बार बार relationships में पड़ रहे हो या टॉक्सिक relationships में या वन साइडेड relationships में पड़ रहे हो, ताकि आप कोर इशू को रिजॉल्व कर सको। और last but not the least, आपको सामने वाले पर्सन की पर्सनल लाइफ को, उस पर्सन की चॉइसेस को, उस पर्सन के डिसीजंस को रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे आप अपनी लाइफ में भी सुबह से लेकर शाम तक बहुत सारे चीज़ों को एक्सेप्ट करते हो या रिजेक्ट करते हो या लाइफ में लेके आते हो या अलाउ नहीं करते हो या बहुत सारे लोगों को हाँ बोलते हो ना बोलते हो, वैसे ही हर एक पर्सन की राइट है उसकी लाइफ में चूज करना कि कौन उसका फ्रेंड हो, कौन उसका लाइफ पार्टनर हो। इसलिए आपको इस चीज़ को दिल पे नहीं लेना है। हर एक पर्सन को अपनी लाइफ का डिसीजन लेने का हक है और अपने आप को गिल्ट फील नहीं करवाना है और ज़रूर प्रोफेशनल हेल्प सीख करनी है। तो दोस्तों, One sided love आपके लिए जितना रिवॉर्डिंग दिख रहा है उतना है नहीं। इनफैक्ट फ्यूचर में या लॉन्ग रन में वो आपको और ज़्यादा एंशियस या और ज़्यादा आपकी सेल्फ वर्थ और सेल्फ एस्टीम को नीचे गिरा सकता है। इसलिए इसमें पढ़ने से अपने आप को ज़रूर रोकिए। तो दोस्तों ये वीडियो था इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और देखते रहिए लाइफ कोच।